बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के इस लेक्चर में मैं खुशामदीद कहता हूँ। आज का लेक्चर बेसिकली इंपॉर्टेंट है उन लोगों के लिए जो Data Science का पोर्टफोलियो बनाना चाहते हैं या Data Science को सीख के वो किस तरीके से उन्होंने अपने आप की मार्केट स्किल्स को सेल करना है या अपनी सीवी को इतना स्ट्रॉन्ग कैसे बनाना है कि जब भी वो कहीं पे अप्लाई करें तो झट से उनका इंटरव्यू की कॉल आ जाए and they are on the top rank list of people जो उस जॉब के लिए अपीयर हुए हैं। या आप अपनी स्किल्स को दुनिया को दिखाने के लिए जो काम करते हैं या अपने डेटा सेट के ऊपर जो भी आपने काम किया आज तक Data Science की जर्नी के अंदर, उसको एक जगह पे किस तरीके से मेंटेन करके रखना है और कैसे उसको सेल करना है। तो आज के इस लेक्चर के अंदर हम टोटली बात करेंगे इन चीज़ों पे जो मैंने अभी आपको बताई हैं। तो अगर आप लोग साथ में नोटबुक्स अपने पास रख लेते हैं तो it would be easier for you to understand कि हम किस तरीके से काम कर रहे हैं। अगर आपके पास नोटबुक नहीं भी है but you want to learn with me तो इन चीज़ों का ख्याल रखिएगा। कौन सी चीज़ें हैं जी वो Data Science पोर्टफोलियो पे बात करते हैं। मेरा नाम है doctor Mohammad Ammar Tufail, I am P H D in data science और आज के इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से Data Science का पोर्टफोलियो बनाएंगे। सो Data Science का पोर्टफोलियो होता क्या है या एक वैसे पोर्टफोलियो क्या होता है? पोर्टफोलियो एक ऐसा डॉक्यूमेंट का ज़ख़ीरा होता है या आप ये कह लें कि आपकी सीवी होती है बट इन डिटेल्ड वे। तो पोर्टफोलियो को जब हम स्टडी करते हैं तो उसमें काफ़ी ज़्यादा चीज़ें आती हैं, जिसमें सबसे पहली चीज़ ये होती है कि जब आप पोर्टफोलियो को पढ़ रहे होते हैं तो आपको ये बताना होता है कि आपका कलेक्शन ऑफ बेस्ट वर्क क्या है, कि आपने आज तक जो काम किया है उसमें से बेस्ट काम कौन सा है। सेकंड, आप ये बताते हैं, डिमॉन्स्ट्रेट करते हैं कि मेरे पास जो स्किल सेट है वो कितने लेवल की स्किल सेट है, या मुझे जो आता है वो मेरे पास ही है, किसी और के पास नहीं है, ठीक है। देन आप इसमें बताते हैं अपनी एनालिटिकल एबिलिटीज़ कि मेरे पास जो स्किल सेट है उसके अंदर जो Data Science की एक टॉप नॉच की स्किल है उसके अंदर भी जो एक चीज़ यूज़ होती है जिसे एनालिटिकल एबिलिटी कहते हैं, वो मेरे पास सबसे हैवी किस्म की है। उससे आगे आता है how do you write codes, यानी कि जब आप कोडिंग करते हैं तो आपका स्टाइल कैसा है। आपको कोडिंग पे सिर्फ जामे क्या उसे बोलते हैं ग्रिप ही नहीं, बल्कि आप कोडिंग को ऐसा लिखते हैं कि आने वाले और पढ़ने वाले लोगों के लिए भी आसानी पैदा हो। So if you have that skill to write your code in a way कि बाकियों को भी समझ आए, तो वो आपकी एक एबिलिटी के अंदर शामिल हो जाता है। You can show that into your portfolio. और अपने कोड को सिर्फ आप कोडिंग में नहीं लिखते, आप उसे डॉक्यूमेंट भी करते हैं in a report kind of stuff कि लोगों के लिए आसानी पैदा हो, क्योंकि हर कंपनी का फोकस होता है कि यार ये जो बंदा हमने रखा है ना, इसके अलावा बाकी लोग जब भी इस डॉक्यूमेंट को पढ़ेंगे, जब भी इस कोड को देखें, उनको आसानी से समझ आ जाए, ठीक है। अब आप पे डिपेंड करता है कि आप कोड कैसा लिखते हैं, और यूजुअली लोग जो है ऐसे कोड को प्रेफर करते हैं जो डॉक्यूमेंट अच्छे तरीके से हुआ होता है, ठीक है। Samples to show your ability, आपने ऐसे सैंपल्स दिखाने होते हैं जो आपकी एबिलिटी को शो करते हैं कि आप डाटा ड्रिवन डिसीजन मेकिंग कैसे बनाते हैं।
तो इस तरह की जो एबिलिटीज़ को शो करना है आपने, तो डेटा ड्रिवन डिसीजन आपके पास है, यानी कि आप डेटा से देख के बता सकते हैं कि पिछले साल क्या हुआ। डेटा एक वाहिद ऐसी चीज़ है जो आपको हिस्ट्री में पैदल चलवा सकती है। पैदल चलवाने का मतलब ये जितना डेटा होगा आप उतना अच्छा देख पाएंगे, जितना डेटा होगा उतनी आप अच्छी हिस्ट्री लिख पाएंगे। And then how do you tell a story from data, क्योंकि मैंने आपको स्टार्ट में बताया था, या आपको याद हो कि जब भी आप कभी भी data science के ऊपर काम करते हैं तो आप डेटा से इंसाइट्स को खींच के लोगों को बताते हैं। वो इंसाइट्स इस तरीके से खींचना कि आप लोगों तक एक स्टोरी की फॉर्म में पहुंचाएं, उसको डेटा की स्टोरी टेलिंग कहते हैं। उसके अंदर कभी कभार आप करैक्टर्स भी बनाते हैं, कभी कभार आप वेरिएबल्स को बताते हैं, कभी कभार कॉलम्स को बताते हैं, कभी कभार आप डेटा विजुअलाइजेशन की डिफरेंट टेक्निक्स को यूज़ करते हैं। इसका मकसद ये होता है कि आप लोगों को इतनी आसान ज़ुबान के अंदर समझाएं कि उनको दोबारा से data analysis करने की ज़रूरत ना पड़े, बल्कि आपकी अपनी बातों के ऊपर ही वो बिलीव कर लें कि यार इसने डेटा से इंसाइट्स निकाली है and he knows his work, ठीक है। तो वो आप बताते हैं। एंड then आप प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक्स जो हैं उनको शो ऑफ करवाते हैं। अक्सर औकात हमारे पास ये स्किल सेट बहुत कम होता है कि हम में से काफ़ी लोगों को ये पता होता है कि data science क्या है, ये पता होता है कि एनालिसिस कैसे करना है, ये भी पता होता है कि डेटा विजुअलाइजेशन क्या है, ये भी पता होता है कोड कैसे लिखना है, ये भी पता होता है कि हमने अपने कोड को डॉक्यूमेंट कैसे करना है। और there are many things जो हमें पता होती हैं, but on the other side we don't actually know कि किस तरीके से स्टोरी बतानी है, कहानी कितना पानी है, कहानी कैसे डालनी है। तो वो सीखते हैं आप using your analytical abilities, using your data science skill set. अब अगर आपके पास data science skill set नहीं है तो आप किस तरीके से ये सारा कुछ सीखेंगे, वो डिपेंड करता है आपकी अंडरस्टैंडिंग के ऊपर। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर आप गौर करें तो ये जितने भी पॉइंट मैंने बताए हैं पोर्टफोलियो से रिलेटेड, अगर आप इन पे गौर करेंगे then you will understand कि पोर्टफोलियो बनाना आसान नहीं होता, थोड़ा सा मुश्किल होता है, but we can actually do that. So I will just move forward. अब दूसरा क्वेश्चन आता है कि आपको data science का पोर्टफोलियो चाहिए क्यों, वजह क्या है भाई? आप सीवी में नहीं लिख सकते कि मुझे python आता है, आर आता है और इस तरह की स्किल्स आती हैं, इजंट that enough? या आप लोगों को वैसे मुंह ज़ुबानी नहीं बता सकते कि भाजी मैनू भी आंदा है, भी आंदा है, भी आंदा है, यानी कि आप लोगों को बताएं कि मुझे सब चीज़ें आती हैं, बजाय इसके कि पोर्टफोलियो की क्यों ज़रूरत पड़ती है। रीज़न बिहाइंड that is आपने हाईलाइट करना होता है, आपने दलाइल देने होते हैं लोगों को, जो रिक्रूटर्स हैं उन्हें दलाइल देने हैं कि यार मुझे कोड आता नहीं है, ये देखो मैंने किया है, ठीक है। तो जब आप बताते हैं ना कि मैंने कोई काम किया है, तो आपको ये कहने की ज़रूरत नहीं पड़ती कि आपको आता है। मैं एक मिसाल देता हूँ, आप कहीं पे अपने दोस्त को मिलने जाते हैं, ठीक है, वो आपसे ये पूछता है यार कैसे आए हो, तो आप कहेंगे यार मोटरसाइकिल पे आया हूँ, ठीक है, तो कहाँ पे लगाई है, आप कहेंगे मैंने बाहर पार्किंग में लगा दी है। तो जस्ट इमेजिन, क्या उस बंदे का ये सवाल करना आपसे बनता है कि क्या आप मोटरसाइकिल चला लेते हो?
नहीं ना बनता। रीज़न क्या है? क्योंकि एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो चुकी है कि आपको बाइक या मोटरसाइकिल चलाना आती है। सो, यही चीज़ data analysis के स्किल सेट के अंदर हम इस तरीके से अपने पोर्टफोलियो को शो करवाते हैं कि जब आप किसी चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, आप इस तरीके से उसको हाईलाइट करें कि उसको पूछने की ज़रूरत ना पड़े कि आपको ये चीज़ आती है। मतलब ये क्या क्वेश्चन हुआ कि आपको python आता है? ज़ाहिर बात है Data Science की बेसिक स्किल है। अगर आपको python आता है तो एडवांस लेवल की स्किल्स आप बताएंगे ना कि मुझे पांडाज आती, पांडाज में मैंने ये किया, अच्छा ये भी किया, ये भी किया, ये भी किया। तो अपनी स्किल्स को हाईलाइट करना पहली चीज़। सेकंड, आप कोडिंग या प्रोग्रामिंग के अंदर अपनी स्किल्स को हाईलाइट कर सकते हैं। स्टोरी टेलिंग आप बता सकते हैं। वो कैसे बताएंगे? आप ये नहीं कहेंगे कि यार मुझे स्टोरी टेलिंग बहुत अच्छे तरीके से आती है, मुझे पता है कि किस तरीके से Data Science की स्टोरी बनाई जाती है, मुझे पता है कि किस तरीके से Data Science को हम हाईलाइट कर सकते हैं, I know that, मैं बहुत अच्छा हूँ, मुझे सब आता है, मैं ही यहाँ, यहाँ का जयकांत शिकड़े हूँ। समझ रहे हैं ना बात को? उसकी बजाय आप क्या करते हैं, अपने प्रोजेक्ट्स बताते हैं कि ये देखो, ये एप्पल का ऐप्स का, अ, डेटा था जिसमें 2.3 मिलियन रोज़ थी, मैंने इसमें से ये अखज़ किया कि गेमिंग वाली ऐप्स जो हैं वो ज़्यादा इंस्टॉल होती हैं, इस वजह से मैंने अपनी क्लाइंट को ये रिकमेंड किया था कि यार नेक्स्ट जो तुमने ऐप बनानी वो गेमिंग ऐप बनाना और इस नीश में डालना जिससे तुम्हारी इंस्टॉलेशन कैपेसिटी जो है या इंस्टॉलेशंस जो हैं वो ऐप की ज़्यादा बढ़ेंगी। सो इन दिस वे आप जब स्टोरी टेल करते हैं ना तो उनको पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ती कि आपको ई डी ए आता है। क्यों? क्योंकि जब आपने बताना ही इस तरीके से कि मैंने ऐसे काम करके कि-, क-, ये प्रोजेक्ट किया था, ठीक है। Then E D A analysis जब आप इस तरीके से रेफर कर देते हैं तो और भी आसान हो जाता है। Then Machine Learning अगर आप बताने बैठ जाएं कि मुझे Machine Learning आती है, बजाय इसके आप ये बताएं कि मैंने एक प्रोजेक्ट किया था उसमें Machine Learning का फलां एल्गोरिथम हमने यूज़ करके बताया था कि पाकिस्तान के अंदर अगले साल से फॉर एग्जांपल इकोनॉमी की ग्रोथ क्या होगी, जीडीपी पर कैपिटा क्या होगी, ठीक है। तो जब आप इस तरीके से बातें करते हैं ना तो वो जो रिक्रूटर्स होते हैं उनके माइंड में बैठ जाता है कि यार ये बंदा सिर्फ Machine Learning नहीं जानता, इसने फ़लाँ एल्गोरिथम भी यूज़ किया। और ऑन टॉप ऑफ that अगर आप बता देंगे ना कि मैंने फ़लाँ फ़लाँ मैट्रिक्स यूज़ करके हमने उनको कंपेयर भी किया और हमने ये चूज़ किया कि ये एल्गोरिथम नहीं ठीक, फ़लाँ एल्गोरिथम ठीक है। So at that way, in that way your portfolio will be nice. Deep learning के ऊपर अगर आप बात करेंगे तब भी ऐसा ही होगा। देन अगर आप ऐप डेवलपमेंट की बात करेंगे, यानी आप ये बताएं कि मुझे ऐप डेवलपमेंट आती है, बजाय इसके कि अगर आप शो करवाएं कि ये मेरी 5 टॉप ऐप्स अवेलेबल हैं यहाँ पे, ये 5 टॉप्स की, टॉप की ऐप्स मैंने बनाई हैं, वो ज़्यादा बेहतर होगा। Then, uh, you can also showcase your interest in science project. For example मेरा जो इंटरेस्ट है, मेरा इंटरेस्ट है किसी एक साइंस प्रोजेक्ट में। साइंस प्रोजेक्ट का नाम मैं अगर बताऊं तो वेदर फोरकास्ट, वेदर की फोरकास्ट कैसे होती है, तो इससे लोगों को पता चल जाएगा कि यार इस बंदे का वेदर फोरकास्ट में इंटरेस्ट है। अगर आप किसी बिजनेस में इंटरेस्ट रखते हैं और आप कहते हैं कि यार मैंने स्टॉक मार्केट के स्टॉक्स प्रेडिक्ट किए हैं using this time series analysis या समथिंग, अ, जो डेटा था स्टॉक मार्केट का उसको एनालाइज किया, तो उन कंपनी वालों को फ़ौरन अंदाज़ा हो जाएगा या उस बंदे को अंदाज़ा हो जाएगा जो रिक्रूटर है कि यार इस बंदे की जो स्किल्स हैं वो किस प्रोजेक्ट में है और इसका इंटरेस्ट किस में है। इसी तरीके से आप साइंस प्रोजेक्ट के अलावा बिजनेस इंटेलिजेंस में जा सकते हैं जब आपने प्रोजेक्ट्स किए हों।
आप अपने सीवी में हाईलाइट करेंगे python और पोर्टफोलियो आपका बताएगा कि आपने कौन कौन सा प्रोजेक्ट कैसे कैसे किया है। वहाँ पे आप प्रोजेक्ट्स भी अपने बता देते हैं। तो actually portfolio extension of your CV होता है। और जब भी आप किसी को सीवी भेजते हैं ना, बिलीव मी, आपने पोर्टफोलियो का लिंक दिया होगा ना, वहाँ पे पोर्टफोलियो होता क्या मैं आपको बताऊँगा, अभी आ रहे हैं उस तरफ भी। तो जब आपने लिंक दिया होगा कि ये मेरा पोर्टफोलियो फलां वेबसाइट पे पड़ा हुआ है, बिलीव मी सबसे पहले वो बंदे वहाँ पे जाके क्लिक करके देखेंगे कि आपका पोर्टफोलियो कितना स्ट्रॉन्ग है, सीवी एक साइड पे रख के। क्यों? क्योंकि उन्होंने प्रोजेक्ट्स पहले देखने हैं। देन आपकी ऑनलाइन अपीयरेंस चेक होती है कि आप ऑनलाइन कितना एक्टिव हैं, यानी कि आप लोगों की कम्युनिटी में बैठते भी हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि जाके तुम हुक्का पढ़ो तो बैठ जाओ, आई एम सेइंग कि जब आप किसी के साथ बैठ के काम करते हैं या कोलैबोरेटिव वे में काम करते हैं या ऑनलाइन आप लोगों के क्वेश्चंस के आंसर देते हैं, डिफरेंट कम्युनिटीज़ का पार्ट है। फॉर एग्जांपल जब ये, जैसे अब आप codanics का बूट कैंप कर रहे हैं, आपने बूट कैंप्स कितने अटेंड किए हैं, आप किस किस बंदे को जानते हैं, आपको जो पावे हैं Machine Learning, Deep Learning के, ai के, Data Science के, उनके नाम आते हैं कि नहीं आते, and how you can understand their understandings in a nice way. तो वो सब कुछ जो है वो आपके पोर्टफोलियो में आप बताते हैं। देन कम्युनिटी या टीम वर्क आपने किया है, फॉर एग्जांपल क्या आपने कोलेबरेटिव टास्क किए हैं कोई गिटहब पे या डिफरेंट अदर प्लेटफॉर्म्स पे, वो आते हैं। देन आपके कोलेबरेटिव टास्क के अंदर ये भी होता है कि आप टीम वर्क में कितना एक्टिव हैं, क्योंकि आईटी या Data Science की जॉब ऐसी है जो आप घर में रह के ज़्यादातर करते हैं या रिमोट जॉब्स होती हैं, ठीक है, ऑन पीसी। तो हमारा लोगों के साथ इंटरेक्शन कम होता है ऑन फिजिकल बेसिस, लेकिन ऑन दी अदर साइड यहाँ पे डिजिटली हम कितना कोलेबरेटिवली दूसरों के साथ काम कर रहे हैं ये एक्सेस किया जाता है। और इस वजह को, इस चीज़ को हाईलाइट करने के लिए वी विल डेवलप पोर्टफोलियोज। फिर ओपन सोर्स वर्क का मतलब ये है कि फ्री में आपने लोगों की कितनी मदद की है, क्या जितना आपने काम किया आपके सारे के सारे कोड्स अवेलेबल हैं या नहीं, अगर अवेलेबल हैं तो किस लेवल पे अवेलेबल हैं, और अगर वो अवेलेबल हैं भी तो आपने किसी को कॉपी तो नहीं किए हुए, अगर कॉपी की हैं तो अपने कस्टमाइजेशन क्या की हुई है। सो ये चीज़ें जो हैं ये पोर्टफोलियो को और भी उजागर कर देती हैं। And if you know how these things work then आपका पोर्टफोलियो और भी चमक के सामने आता है। अब आपने ये तो पहचान लिया कि जी पोर्टफोलियो ऐसा होता है, पोर्टफोलियो हम ऐसा बना सकते हैं, पोर्टफोलियो के अंदर ये ये सारी चीज़ें ऐड कर सकते हैं।